जय हिंद, आप सभी का मेरे डिफेंस चैनल पे स्वागत है। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो में तो अलग अलग देशों के द्वारा भारत के फिफ्थ जनरेशन फाइटर जेट यानी कि AMCA को लेकर अलग अलग ऑफर भी दी जा रही है। तो इन सभी ऑफर के बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं और कौन सी ऑफर भारत के लिए बहुत ही अच्छी साबित हो सकती है, तो इन सब के बारे में डिटेल से डिस्कशन करने वाले हैं। तो अगर आप मेरे डिफेंस चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे डिफेंस चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाना ना भूलें और कमेंट सेक्शन में जय हिंद जय भारत जरूर लिखिएगा। और अगर आपको मेरा कंटेंट अच्छा लगता है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। और अगर आपको डिफेंस से रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन है तो कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन जरूर लिखिएगा। तो आज के डिफेंस अपडेट वीडियो को शुरू करते हैं। जैसे जैसे भारत अपने AMCA के ऊपर काम आगे बढ़ा रहा है, वैसे वैसे अलग अलग कंट्रियों के द्वारा अलग अलग ऑफर अभी फिलहाल भारत को दी जा रही है। तो यह कंट्रियाँ चाहती है कि भारत उनके साथ टेक्नोलॉजी शेयर भी करे और उनकी टेक्नोलॉजी भारत अपने AMCA फाइटर जेट में इंस्टॉल करे, जिसकी वजह से उन देशों को भी फ़ायदा होगा। इसके अलावा नई टेक्नोलॉजी से भारत के AMCA में भी फ़ायदा हो सकता है। तो उनमें से सबसे पहला देश है जापान। तो जापान अभी फ़िलहाल यूरोपियन कंट्री जो ब्रिटेन, इसके अलावा इटली, तीनों देश मिलके जो सिक्स जनरेशन का फाइटर जेट डेवलप कर रहे हैं और जो सिक्स जनरेशन की टेक्नोलॉजी है वह जापान भारत के साथ शेयर कर सकता है। इसके अलावा AMCA fighter jet को डेवलप करने में हेल्प भी कर सकता है। तो जो जापान है वो अभी फ़िलहाल अपने दम पे ही एक बहुत ही ताकतवर पावरफुल जेट इंजन को डेवलप कर रहा है। इसके अलावा वेस्टर्न कंट्री के साथ मिलकर सिक्स जनरेशन के फाइटर जेट के ऊपर काम भी कर रहा है। इसके अलावा इन कंट्री के साथ मिलकर एक सिक्स जनरेशन का जेट इंजन भी डेवलप करेगा। तो अभी फिलहाल जापान अपना एक दमदार पावरफुल इंजन को डेवलप तो कर चुका है। यह जेट इंजन कितना ज़्यादा रिलायबल है उसको लेकर अभी फिलहाल डेटा अवेलेबल नहीं है। तो ओवरऑल बात करें तो जो Japan six generation technology Bharat के साथ शेयर करना चाहता है वह कौन सी टेक्नोलॉजी है और किस प्राइस पे भारत को ऑफर करता है वह ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। क्योंकि अगर six generation technology high cost के ऊपर भारत को ऑफर करता है तो वह कोई भी मायने नहीं रखती है और एक सस्टेनेबल प्राइस पे भारत को ऑफर की जाती है तो वह भारत के लिए और जापान के लिए दोनों के लिए ही बेनिफिशियल रहेगी। इसके अलावा बात करें तो रशिया के द्वारा भी कई रिपोर्टों में यह बताया गया है कि अगर भारत चाहे तो Russia AMCA fighter jet को डेवलप करने में भारत की हेल्प कर सकता है। तो इससे पहले भी भारत और रशिया जॉइंटली मिलके S U fifty seven Felon के बेस के ऊपर F J F fighter jet को डेवलप कर रहे थे, पर रशिया के द्वारा बार बार फंडिंग, इसके अलावा S U fifty seven Felon की जो स्टेल्थ कैरेक्टरिस्टिक है, इसके अलावा S U fifty seven Felon की जो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र है इसके लेकर कई इशू सामने आए थे। इसी वजह से भारत ने F J F A programme से अपने जो हाथ है उसको पीछे खींच लिया। इसके अलावा रशिया के द्वारा बार बार ऑफर दी जा रही है कि भारत चाहे तो वह S U fifty seven Felon की कई सारी टेक्नोलॉजी अपने AMCA में भी इंस्टॉल करवा सकता है, पर भी फिलहाल भारत ऐसा नहीं चाहेगा क्योंकि भारत को एक कड़वा इंसिडेंस रशिया के द्वारा मिल चुका है F J F A programme में। इसके अलावा अलग अलग ऑफर वेस्टर्न कंट्रियों के द्वारा भी दी जा रही है AMCA फाइटर जेट को लेकर।
कि अगर भारत चाहे तो यह कंट्रियाँ भारत को AMCA के लिए एडवांस टेक्नोलॉजी ऑफर कर सकती है, जिनमें स्वीडन कंपनी साब आती है। साब कंपनी अगर भारत एमआरएफए डील में ग्रिफिन फाइटर जेट को परचेज करता है तो वह तेजस मार्क टू में भी हेल्प कर सकती है। इसके अलावा AMCA फाइटर जेट में भी हेल्प कर सकती है। पर अगर भारत साब के ग्रिफिन फाइटर जेट को सिलेक्ट करता है तो वह भारत के तेजस मार्क टू के लिए भी और तेजस मार्क वन के लिए भी कॉम्पिटिटर बनेगा। इसके अलावा जो स्वीडन की कंपनी साब है उनके पास अभी फिलहाल फिफ्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजी उतनी ज़्यादा मेच्योर नहीं है कि वह भारत के AMCA फाइटर जेट में हेल्प कर सके, और अगर वह हेल्प करना चाहे तो वह तेजस मार्क टू में बड़ी अच्छी हेल्प कर सकते हैं। पर यह सौदा भारत के लिए ही नुकसानकारक हो सकता है, क्योंकि जो ग्रिपेन है वो सीधे तौर पर तेजस मार्क टू और तेजस मार्क वन इसके कंपटीशन करेगा, जो कि भारतीय वायुसेना नहीं चाहेगी। इसके अलावा जो स्वीडन के पास फिफ्थ जनरेशन की टेक्नोलॉजी होगी उससे ज़्यादा एडवांस तो अभी फ़िलहाल भारत ने अपने दम पे ही AMCA के लिए डेवलप कर चुकी है। इसके अलावा जेट इंजन को लेकर बात करें तो अभी फ़िलहाल आने वाले टाइम में भारत को बहुत सारे जेट इंजन की ज़रूरत है। तो इसी ज़रूरत को ध्यान में रखते हुए कई सारी ऐसी कंट्री है जो कि भारत को लगातार नए नए ऑफर दे रही है। तो भारत यह चाहता है कि जो भी जेट इंजन हो वह मेड इन इंडिया यानी कि भारत में ही बने। तो अभी फ़िलहाल दो बड़े ऑफर रिसेंट में ही भारत को मिले हैं। तो सबसे पहला ऑफर है जनरल इलेक्ट्रिक्स के द्वारा। तो जीई अपना F four one four I N S six engine है जो कि इनिशियल AMCA, इसके अलावा तेजस मार्क टू में लगने वाला है, जिसको हंड्रेड परसेंट टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र के साथ भारत में बनाना चाहती है। तो जीई कंपनी ने अपना जो प्रस्ताव है, प्रस्ताव को बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के सामने रखा है और बाइडन एडमिनिस्ट्रेशन के द्वारा इस प्रस्ताव को मंजूरी मिल जाती है तो इस डील के ऊपर आगे बढ़ा जा सकता है। इस डील में 100% टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र होगी। इसके अलावा 80 से ज़्यादा परसेंट इंडिजीनियस मटेरियल का यूज़ किया जाएगा। तो यह डील साइन हो जाती है तो भारत के लिए एक बहुत ही बड़ी डिफेंस डील होगी। इसके अलावा भी एक बहुत ही बड़ी डिफेंस ऑफर भारत के जेट इंजन को लेकर आ रही है। तो ब्रिटेन के द्वारा जो six generation fighter jet engine develop हो रहा है, जो कि जापान, इटली और ब्रिटेन साथ में मिलकर बना रहे हैं, तो उसका ऑफर भी भारत को अभी फ़िलहाल मिल रहा है। तो अगर भारत चाहे तो इस जेट इंजन प्रोग्राम में पार्टनर बन सकता है। भारत इस फाइटर जेट प्रोग्राम में पार्टनर बनता है तो भारत के साथ 100% टेक्नोलॉजी भी ट्रांसफ़र होगी। इसके अलावा भारत को आईपी राइट भी मिलेंगे। तो एक बहुत ही बड़ी ऑफर है भारत के लिए, क्योंकि आने वाले टाइम में भारत को AMCA मार्क टू के लिए भी एक Sixth Generation का फाइटर जेट इंजन चाहिए होगा। तो अगर भारत इस प्रोग्राम में ज्वाइंट होता है तो भारत को एक बहुत ही ताकतवर Sixth Generation का फाइटर जेट इंजन मिल सकता है, क्योंकि रोल्स रॉय एक बहुत ही लंबे टाइम से फाइटर जेट के इंजन को डेवलप कर रही है। उनकी रिलायबिलिटी भी बहुत ही ज़्यादा अच्छी होती है। इसके अलावा रिसेंट में ही जापान ने भी एक ताकतवर इंजन को डेवलप किया है। तो ओवरऑल भारत के लिए एक बहुत ही बड़ा और अच्छा सौदा साबित हो सकता है AMCA मार्क टू के लिए, क्योंकि AMCA मार्क टू में एक बहुत ही ज़्यादा ताकतवर इंजन चाहिए होगा। तो ये डिफेंस डील है वो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाती है, क्योंकि जीई का जो F four one four I N S six engine है वो तेजस मार्क टू और इनिशियल AMCA को तो पावर कर सकता है, पर जो तेजस मार्क टू होगा वो एडवांस टेक्नोलॉजी के साथ आने वाला है। एडवांस एवियोनिक्स और सेंसर को पावर करने के लिए डेफिनेटली एक पावरफुल इंजन की ज़रूरत होगी। तो भारत डेफिनेटली इस इंजन की डील के बारे में सोचेगा और पॉजिटिव न्यूज़ आपको सुनने को मिल सकती है। तो वीडियो अच्छा लगे तो please subscribe my channel and thank you for watching.